असलाम अलेकूम जी हम लोगा हम ने अपना इंटर वेकर्टी पार्ट दुगा स्टेब स्टाराट किया हुआ जिसके अंतर हम लोगोंने अपना थर्द चैप्टर जिसका नाम है फूरे क्रूप यृप यृफिप क्या हुए यृफे यृफी की हैं और अभी मोगोंने हाज त के चुका हूं carbon monoxide carbon dioxide or carbon sub-odg ओक्षाइड आप ढ notification किस तरह किसी तरह कि पिंटेश्ट है सबसे पहला ध्यक्षाइड है आपन को सबसे पहला किस में ऑगistas कामेभी किसे में भी से यह को टू है silicon dioxide सिलिकॉन डायोकसाइड त्यक्याजी, तो डाया का मतलब दू होता है चीजिशन आपके पास यहां पर लगे हुए हैं तो इसे हम लोग सिलिकॉन डायोकसाइड में अशल precaution अशल में यह इस तरह आपको एलाधा फाम में नहीं मिलेगा होता यह है कि स्ट्रक्ष्ट्र में भी एक उक्सीजन फिर यह एक सिलिकॉन यहां पे इसके साथ उक्सीजन इसके साथ उक्सीजन और यहां पे नीचे भी उक्सीजन और यहां से अगर आप ले लें तो यहां पे सिलिकॉन इसके उपार उक्सीजन इधर उक्सीजन और आगे भी चलता जाता और इधर से आगे भी च टो यह जो सिलिकॉन है कार्मिन मेरे साया मिला होता है, तो यह चार की साय कहाई हो अकिधी साय है, तो इसको लिए स्विकिन का चाहिए कहा होता है, तो आप को एसको सुचेन लगणनाता है, तो आप अधियू वाइ네 है को सॉछ ऑफ नहीं होता object पत्लब के बना ग्योन होता है वो असल में SiO2 से बना हुआ तो हम इसे mainly SiO2 कह देते हैं as a whole ठीक है पड़ना इसका structure SiO2 नहीं होता आप देख रहे हैं इसका structure कैसा यह long change बनी हुई है लेकिन हम लोग इसे as a whole SiO2 कह देते हैं ठीक है तो इसकी properties के SiO2 की जो हमारे पास silica है इसकी properties क्या होती है विट्रस silica possesses following interesting and useful properties विट्रस silica क्या होता है यह आप इस topic के एंट भी पढ़ेंगे अभी आप इस नाम को याद रखिए कि विट्रस silica is something तो मैं आपको एंट भी बताऊंगा क्या विट्रस silica क्या होता है तो यह silica की एक type ही है तो अब देखते हैं कि इसकी properties क्या है यहां पर मैं इसको इसको मैं डा देते हैं और discuss कर लेते हैं इसकी properties विट्रस silica की पहली तो property यह हाई transparency to light transparent to light ठीक है जी तो पहली बात है इस silica जो है वो transparent to light होता है और यह see-through आप इसके आर पर देख सकते हैं very refractory does not soften below 1500 degree centigrade to 1600 degree centigrade तो आपको बहुत जादा temperature चाहिए silica को पगलाने के लिए molten state में लाने के लिए soften ही नहीं होता है इतना hard होता है तो आप rate को देखने rate को आप कभी पगला सकते हैं it is not possible लेकिन अगर आप 15-16-100 degree centigrade temperature दे तो वहां पे वो नरम होना शुरू हो जाता है तो softens 1500 to 600 degree centigrade इतना temperature आपको देना बढ़ेगा इसको सिर्फ soften करने के लिए तो इसकी property है third property यह है जी very low thermal expansion तो यह बड़ी काम की property है जी very low thermal expansion तो यह expand नहीं करता इतनी जल्दी इसकी thermal expansion बहुत low है तो आपको बहुत जादा heat दे तो यह divulge नहीं करेगा जादा बढ़ेगा नहीं अगर आप steel को देखेंगा आप steel को दें तो उसकी thermal expansion है तो यह thermally expand कर जाता है लोहे की तो जादा उससे अब लोहे को heat देंगे तो वह 15-16-16 degree centigrade को पर वैसे ही काफी expand हो जाएगा वो लंबा हो जाएगा लेकिन जो आपका silica है यह इतनी जल्दी expand नहीं होता है इसकी thermal expansion very low है फिर बात करते हैं जी very good property दूसरी बात जी है कि it is hard, brittle and elastic ठीक है जी hard भी है और brittle भी है hard आपने देखा कि रिए कितनी hard होती है brittle भी होती है, brittle का मतलब यह है कि आप इसको खिंचेंगे तो तो तेंजायल properties नहीं करती है तो उसको brittle कहते है ठीक है steel आपका टेंजायल होता है वो brittle नहीं होता तो मतलब जो stretch नहीं होता और दूसरी बात है इसको elastic कहते है elastic में और stretchy thing में क्या फरक होता है कि हम लोग आम तुर पर elastic को stretchness को same ही कर देते हैं ऐसी बात नहीं है अगर आप steel को देखेंगे तो आप उसको stretch करेंगे उसके पास transile properties है और elasticity mainly toughness से भी related है लेकिन I think so अभी इसकी detail में नहीं जाना चाहिए आपके level पर भी इतना नहीं है तो मैं इसको यहीं पर रहन देता हूँ फिर इसकी जो main property होगा है यह insolubal in water and inward towards many regions तो आप कभी भी रेट को पानी में डाल के देख लें जो कि main form है silica की SIU2 की तो रेट कभी भी पानी में डिजॉल्व नहीं होती हूँ पानी के नीचे बैट जाएगी तो पानी की बाटम पर चली जाएगी लेकिन कभी भी यह पानी के इंदर हल नहीं होगी और दूसी बाट है कि many regions की तरफ यह रेक्ट नहीं करती है आप रेट को यूज कर सकते हैं उस जगह पे तो वहां पे शिलिकॉन के यह सौरी रेट की डायर में आई जाती है तो आप देखें के कभी जाके मैं चुके यूटी से हूँ यूटी लाहौर से तो वहां पे हमारे लैब्स हैं मिटलर्ची की जहां पे कास्टिंग होती है मैटिरियल की स्टील की पाकिजिन की इसके नहीं करता उसके सार्प और इसके बाद इसकी प्रॉपर्टी यह इसका सब्सक्राइब यह शीजा की डालें हाईड़कलोरी एसिद नहीं करना माश सिवाए सिर्फ हाईड़कलूरिक असिद की इस एक एसरफ के हैच्फ एसड़ जो के बहुत सारी चीज़ों को खा ज बहुत सारे elements उसको contain नहीं कर पाते हैं और वो rate के साथ भी react कर दाता है तो HF के इलावा ये बागी किसी acid के साथ react नहीं करता तो ये इसकी properties हैं silica की जो इस topic के अंदर बे discuss होई हुई है विट्रस silica की properties तो मैंने आपके साथ भी discuss कर दिये जो हमारी main चीज है इस topic के अंदरे topic काफी बड़ा है और मैं इसके main point है आपके साथ discuss करूँगा मैं सारे इसलों को आपके साथ discuss नहीं करूँगा ये इसकी properties हमने इस तबार discuss की है अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कुछ quarts की बात हुई है अगर आपनी बुक में देखेंगे तो quarts the chrome and crystalline form of silicon dioxide silicon की crystalline form है ठीक है विट्रस silica cell में क्या होता है कि silicon की amorphous form होती है और silicon की crystalline form क्या होती हो crystals मनाती है वो quarts है ठीक है तो quarts the chrome and crystalline form of silicon dioxide is a hard brittle refractor colorless solid which differs very markedly from carbon dioxide तो carbon dioxide से यह थोड़ा सा differentiate करता है quarts quarts में और carbon dioxide में क्या फरक है आप देखें कि quarts एक crystal है वो silicon dioxide बना हुआ है तो वो silicon dioxide और carbon dioxide का crystal बनेगा यह carbon dioxide का compound बन रहा है तो वह ग्यास है it is not even a solid carbon dioxide और silicon dioxide में इतना फरक क्यों है है हरानी वाली बात है कि quarts एक solid बन गया है और crystal की form में आ गया है इसके पास hardness है littleness है सब कुछ है और carbon dioxide liquid की form में भी नहीं है बलकि वो gaseous form में चला गया तो इतना strong difference क्यों है इन दोलों के दरम्यान में तो वह मैं आपको बता देता हूँ कि इसकी reason क्या है उसकी reason हम यह देखते है कि जो carbon है oxygen के साथ जब मिलता है so it forms carbon dioxide ठीक है तो carbon dioxide का structure है वो भी linear है मैंने आपको बताया है तो carbon dioxide का structure है वो linear है अब linear structure है और यह चोटा सा एक molecule मनाता है carbon dioxide का वो चोड़ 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 आपस में मिलते नहीं है यह chain नहीं बन रही जिसरो oxygen के साथ carbon ने दो दो बॉंड बनाया और यह carbon dioxide बन गया इस तरह एक और carbon dioxide नीचे पड़ा होगा ठीक है तो यह एक कोई long chain नहीं बना रहा है ठीक है तो इनके अपस के द्रम्यान की forces carbon dioxide यहां पे एक molecule है और carbon dioxide का यहां पे molecule है उसके वजह से यह in the form of gas है आपने पड़ा होगे gas के molecules के द्रम्यान के अंदर forces strong नहीं होती और इनके द्रम्यान में चुक्कि forces strong नहीं है इसलिए यह in the form of gas है और अगर हम silika की बात करें तो आपको मैंने पहले भी बताया कि silika जो है यह उपर oxygen यहां oxygen यहां oxygen नीचे oxygen फिर यह silika फिर यह उपर oxygen तो silika क्या करता है कि long change मनाता है oxygen के साथ यह आगे यहां पर चलती हैंगी यहां पर भी अब यह long change मनाता है और this forms a giant structure तो यह अलहदा-लहदा इसके atoms नहीं पड़े हुए यह molecules नहीं पड़े हुए हैं यह सारे मिलके कट्थे एक कंबांड मना रहे हैं जिसकी वजासे यह बहुत ही डिफरेंट आउकसाइड बनाता है silicon dioxide औरो कस्टलाइन फ़र्म में भी होता है और वह amorphous फ़र्म में भी होता है ठीक है जी और इसकी बहुत डिफरेंट प्रपर्टी थे कार्बन डैकसाइ लिखें लिखेंगर ये कैमीकललीचर क्यों इतना कानधे ऋटेर्म के फ़रफेंस की क्यों यह साथ सथ एंगर पितना है के इसफ़रेंस कि मार्डेलीचा इस वजा से हैं कर्बन ऑकसिजन के साथ बंढ़माना के मालेकिल बशान बना के बैढट जाता है ठीक है और silicon घृटे है जिसकी वज़ासे वह सॉलिड है और इसकी वज़ासे पहले वाला गयास है तो इस इस वेरी इंपोर्टेंट कोईशन जो आपको अपने जियन के अंदर रखना पड़ेगा ठीक है जी इस टॉपिंग में से हम लोग ने निकाला है अब हम बात कर लेते हैं जी सिलिका को मेल् तक आप 15-16-16 degree centigrade temperature देंगे उसको सिलिका को तो हलका हलका मेल्ट होना शुरू होगा अपने मेल्टिंग पॉांट temperature के पर जाके मेल्ट हो जाएगा अब बात जी है कि अगर आप इसको कूल डाउन करते हैं तो अराम राम से कूल डाउन करेंगे temperature आइस्था इस्ता कम करेंगे लटसे 12 degree centigrade था आपने पहले 1900 किया, 1800 किया, 1700 किया, 1600 किया, इस्ता इस्ता आप नीचे लेके आ रहे हैं, तो यह definitely crystals बनेंगे, ठीक है, जो के quards बनता है, उपल बनता है, तो quards बगएरा जो crystal है, यह कैसे बनता है, कि आप से लिका जो है, आइस्ता इस्ता cool down हुआ है, तो आपके ठंडा होजगा, फोर्ण से cool down होजगा, तो atom को क्या है, अपनी जगा पर जाने का time नहीं मिलेगा, तो crystalline form में, और amorphous form में फरग क्या होता हूँ, मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, यह इस topic की आखरी बात है, it was a very complex topic, लेकिन मैंने इस कोशिश किया है, कि इसके main points आप से discuss करूं, और उसमें कुछ रह ना जाए, तो यह main जो आखरी जो इसका point हूँ, मैं आप से discuss करूं, it's a very important point, तो आम तो पर होता यह है, कि जब आपके पास atoms होते हैं, तो atom crystals की form में ऐसे जाते हैं, मैंने आपको बताया है, पहले भी एक shape बनाई थी, क्यूब की form में होता है, क्यूब के जो कोने होते हैं, इसके उपर आपके atoms लगे होते हैं, ठीक है जी, तो यह इनकी certain एक geometry होती है, उस geometry के अंदर atoms आते हैं, तो क्या बनते हैं, crystals बनते हैं, अगर यह geometry नहीं ब पड़े रह जाएंगे, ठीक है, यह इसी तरह ही है, कि अगर आप किसी बॉटल के अंदर है, किसी जार के अंदर है, कोई चीज डालने लगें, और अगर आप उसको आइस्ता आइस्ता तरीके से डालें, तो आप बहुत ज़दा उसको अंदर चीज़ें डाल सकते हैं, वो कोई भी शेप लेलें, आप उसको डालेंगे एक कंटेनर के अंदर है, तो आप उनको इजली डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप एक दम से सारी डालने कुश्च करेंगे, तो बड़ा जीप सी एक सैंबली बन जाएगी, ठीक है, तो यहां पे भी ऐसे होता है, कि यह जीप सी स होता है, ठीक है जी, तो यह एक लंबा सा, कॉम्पलेक सा, जीप सा टॉपिक, खतरनाक, खौफनाक सा टॉपिक आपके सामने था, जिसको हम लोगों ने डिसकस किया है, मैंने कुछ पॉइंट में किया, कि स्टार्ट में सिल्कॉन डाइकसाइट को एक्स्पें किया, फिर इ कि सेदेश है, मैंने कि स्टार्ट में से वोगों यहार है, मैंने कि सीपम्वेप सा, कि स्टार्ट में से.